हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे आपका जो हमने चैप्टर पढ़ा था आपकी हिंदी की न्यू बुक वीणा का चैप्टर नंबर एट चतुर गीदड़, उसके हमने क्वेश्चन आंसर नहीं किए थे उस उस वीडियो में, तो आज हम उस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर करेंगे। तो चलिए देखते हैं। ये है पाठ आठ, नाम है चतुर गीदड़ और ये है इसके प्रश्न उत्तर। तो फर्स्ट है इसमें सोचिए और लिखिए। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, तालाब में मछलियां क्यों नहीं थी? तो इसका आंसर है, तालाब में मछलियां इसलिए नहीं थी क्योंकि मगरमच्छ ने सारी मछलियों को खा लिया था। हमने चैप्टर में पढ़ा था ना कि मगरमच्छ ने क्या करा था, उस तालाब की सारी मछलियों को चट कर लिया था, यानी खा लिया था। प्रश्न दूसरा है, कछुए ने क्या उपाय सोचा? तो कछुआ किसका दोस्त था? मगरमच्छ का दोस्त था। तो उसने मगरमच्छ के लिए क्या क्या उपाय सोचा था वो हमें बताना है। इसका आंसर है, कछुए ने उपाय सोचा कि मगरमच्छ को मरा हुआ दिखाया जाए। उसने मगरमच्छ से कहा कि वह खुद को मरा हुआ दिखाए ताकि गीदड़ को लगे कि खतरा नहीं है और वह तालाब के पास आए। तो कछुआ उसका दोस्त था मगरमच्छ का। मगरमच्छ को भूख लगी थी और गीदड़ को पास में लाना था मगरमच्छ के, तो उसने कछुए ने उसे क्या उपाय बताया था, तुम मरने की एक्टिंग करो। प्रश्न तीसरा है, गीदड़ ने समझदारी कैसे दिखाई? तो इसमें बताना है कि जो गीदड़ था वो किस तरीके से अपनी चालाकी से मगरमच्छ के चंगुल में नहीं आया और वहां से भाग गया। तो इसका आंसर है, गीदड़ ने समझदारी दिखाई जब उसने मगरमच्छ की पूंछ को हिलता हुआ देखा। उसने सोचा कि मगरमच्छ मरा नहीं है क्योंकि मरे हुए मगरमच्छ की पूंछ नहीं हिलती। इसके बाद वह जल्दी से वहां से भाग गया। तो गीदड़ ने क्या करा था, गीदड़ ने गीदड़ ने एक चालाकी चली थी कि वह मगरमच्छ को देखना चाहता था कि सच में मर गया है या एक्टिंग कर रहा है। तो उसने बोल के देखा था ना कि पूंछ अगर मगरमच्छ, जो मगरमच्छ मर जाता है वो पूंछ हिलाता है, बल्कि ऐसा नहीं होता है। अब देखते हैं प्रश्न फोर्थ, गीदड़ को मगरमच्छ की सच्चाई कैसे पता चली? तो इसका आंसर है, गीदड़ को मगरमच्छ की सच्चाई तब पता चली जब उसने मगरमच्छ की पूंछ को हिलते हुए देखा। उसने ये देखकर समझा कि मगरमच्छ सच में मरा नहीं है। ठीक है, ये तो हो गए इसके क्वेश्चन आंसर। अब देखते हैं इसके ये अतिरिक्त एक्स्ट्रा क्वेश्चन आंसर है। तो इसमें फर्स्ट है, मगरमच्छ क्यों उदास था? तो इसका आंसर है, क्योंकि उसे कई दिनों से खाने को कुछ नहीं मिला था, इसलिए क्या था, मगरमच्छ उदास था। प्रश्न दूसरा है, कछुआ गीदड़ को कैसे पकड़ने की सोच रहा था? तो कछुए ने क्या योजना बनाई थी? कछुआ मगरमच्छ को मरा हुआ दिखाकर गीदड़ को फंसाने की योजना बना रहा था। प्रश्न तीसरा है, गीदड़ ने मगरमच्छ को जिंदा कैसे पाया? तो इसका आंसर है, गीदड़ ने देखा कि मगरमच्छ की पूंछ हिल रही थी, इससे गीदड़ को पता लग गया कि मगरमच्छ मरा नहीं है। आगे प्रश्न फोर्थ है इसका, गीदड़ की चतुराई ने उसे कैसे बचाया? तो गीदड़ ने क्या करा था? इसका आंसर है, गीदड़ ने मगरमच्छ और कछुए की चाल को समझा और खुद को वहां से बचा लिया। प्रश्न पांचवा है, इस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है? तो हमें बताना है कि इस कहानी से हमने क्या सीखा। इसका आंसर है, इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि चतुराई और समझदारी से कठिन परिस्थितियों का सामना किया जा सकता है। अगर आप किसी मुसीबत में फंस गए हैं तो अगर आप समझदार हैं और चतुराई से वहां से आप वहां से निकल सकते हैं। ठीक है, आगे देखते हैं। ये है ट्रू फॉल्स, सही गलत। इसमें आपको बताना है कौन सा सही है कौन सा गलत। तो प्रश्न पहला है इसमें, मगरमच्छ को खाने के लिए मछलियां मिल गई थी। तो इसका आंसर है गलत, क्योंकि मगरमच्छ को खाने के लिए मछलियां नहीं मिली थी। वो किसका इंतजार कर रहा था? गीदड़ का। प्रश्न दूसरा है, कछुआ मगरमच्छ का अच्छा मित्र था। क्या कछुआ मगरमच्छ का अच्छा मित्र था? हाँ, ये बिल्कुल ठीक है। प्रश्न तीसरा है, गीदड़ तालाब पर पानी पीने आया था। क्या गीदड़ तालाब पर पानी पीने आया था? नहीं, कछुए ने तो चाल चली थी उसको वहां बुलाने के लिए। तो ये क्या है? ये है गलत। प्रश्न फोर्थ है, मगरमच्छ ने खुद को मरा हुआ दिखाया। हाँ, ये सही है, मगरमच्छ ने एक्टिंग करी थी मरने की। नेक्स्ट है प्रश्न पांचवा, गीदड़ मगरमच्छ और कछुए की चाल में फंस गया। क्या गीदड़ सच में मगरमच्छ और कछुए की चाल में फंस गया था? नहीं, गीदड़ ने तो होशियारी से वहां से बाहर निकला था। तो ये हो गया आपके question answer. Extra question answer थे, बुक के क्वेश्चन आंसर थे और ये थे ट्रू फॉल्स। तो आप इसे देख लेंगे अच्छे से, ऐसे कर लेना। और कुछ इंक्वायरी हो, कुछ पूछना हो तो कमेंट आप कर सकते हैं। Okay, thank you.